Hello everyone, welcome on my YouTube channel dream garden. मैं poonam आज आपको एक बहुत ही प्यारा सा tray garden बना के दिखाने जा रही हूँ, जिसमें मैं कुछ प्लांट्स का यूज़ कर रही हूँ और कुछ पड़े हुए waste material का। तो देखिए, ऐसे ही कुछ मैंने प्लांट्स चूज़ किए हैं जिसमें succulents हैं और ये cactus हैं, जैसे बनी ईयर्स है ये, और कुछ ये छोटे छोटे succulents हैं एचिवेरिया, और इसमें यूज़ कर रही हूँ मैं इस jade plant का। तो मैंने इसके लिए एक प्लास्टिक की tray ले ली है और इसमें होल्स भी कर लिए हैं, और इसमें मैं कैरी बैग को यूज़ करूँगी और इसको पूरा कवर कर लेंगे हम नीचे के एरिए को, और एक लेयर को हम डाल लेंगे सॉइल की, जिससे कि जो हमारी कैरी बैग है वो हिले नहीं। तो पहले पूरे में एक सॉइल की लेयर डाल लेनी चाहिए। अब हम अपना प्लांट इसमें लगाएंगे जो भी हमें लगाना है। तो पहले मैं ये जेड का प्लांट लगा रही हूँ, इसको मैं साइड में लगाऊंगी जैसे हम बोनसाई लगाते हैं, और इसकी रूट बॉल को मैंने उतना ही रखा है जितना इस tray में आ जाए, और इसकी रूट बॉल आप देखिएगा ना हिलने पाए। प्लांट लगाते वक्त आप इसको देख लीजिए कि इसका फ्रंट कहाँ से ज़्यादा अच्छा लग रहा है, उसको उस हिसाब से इसको आप सेट कर लीजिए। और प्लांट को अगर आप शेप देना चाहते हैं तो इस वक्त आप थोड़ी सी इसमें कटिंग भी कर सकते हैं। तो मैं इसकी थोड़ी सी ब्रांचेस कट कर रही हूँ जैसे कि ये शेप में आ जाएगा। तो ऐसे करने से ज़्यादा अच्छा लग रहा है ये। अब tray garden में आप इमेजिनेशन से कुछ भी कहीं भी कर सकते हैं। तो मैं सोच रही हूँ यहाँ पे मेरा हाउस बनेगा, और ये एक बॉटल को मैंने कलर करा है कट करके, आगे जिगजैग सा मैंने वो दे रखा है डिज़ाइन, और इसकी कैप इसलिए हटा दी है ताकि जो अंदर सॉइल है वो तो इतनी ज़्यादा नहीं होगी, तो पीछे की सॉइल भी पूरी यूज़ हो जाएगी, प्लांट को ग्रो करने में हेल्प करेगी। तो ऐसे कैप उतारने से इसकी मड जो सॉइल है वो बहुत ज़्यादा इसको मिल जाएगी। तो इसके अंदर भी हम सॉइल डाल लेते हैं। ये पोटुला का फ्लावर का प्लांट है, ये मिनी फ्लावर आएगा इसमें, और अभी जब ये ब्लूम होएगा तब मैं आपको ज़रूर दिखाऊंगी, क्योंकि अभी तो ये धूप में ही ब्लूम होता है। तो जब ये ब्लूम होगा तभी मैं वीडियो को बनाऊंगी और आपको दिखाऊंगी। ये मैं चिकनी मिट्टी का यूज़ कर रही हूँ घर बनाने के लिए, और इसको पानी से गीला करके एक आटे की तरह गूंद लिया है हमने। और अब हम इसके यहाँ पर टीला टाइप बनाएंगे जिसमें हम अपना घर बनाएंगे।
ये मिट्टी इसलिए मैं यूज़ कर रही हूँ क्योंकि ये आपकी बहती नहीं है दूसरी मिट्टी की तरह, तो चिकनी मिट्टी ही यूज़ करनी है अगर आप इसमें अपना घर बनाएंगे। इसके ऊपर थोड़ा से हाइट देने के लिए हमें इसको ऐसी शेप देनी है। अब मुझे ये यहाँ पे ज़्यादा सूट नहीं कर रहा है तो हम इसको इधर की तरफ लगा लेंगे। तो अभी हम इसको हटा देते हैं जिससे कि हमारा पूरा काम हो जाए। और ये मैंने कुल्हड़ से बनाया है घर, इस पर कलर करा है और ये क्ले मैंने लगाई है डोर को बनाने के लिए। तो इसको ऐसे हम सेट कर लेंगे यहाँ पर अच्छे से, और इसको भी हम पूरा दबा दबा के बिल्कुल प्रेस करके कर लेंगे ताकि ये बिल्कुल ही पक्का हो जाए। और ये ऐसे ही थोड़े बहुत जो ऐसे पत्थर पड़े होते हैं उनका यूज़ कर रही हूँ मैं स्टेयर्स बनाने के लिए। और इनको स्टेयर्स बनाने के बाद हम इसको चारों तरफ से एक शेप दे देंगे जैसे एक स्टेयर्स की लुक होती है। तो ये हमारे घर के चढ़ने के लिए सीढ़ियाँ बन रही हैं। और ये कुछ दही की जो होती है मिष्टी दही की स्टिक्स हैं जो मैं यूज़ कर रही हूँ फेंस बनाने के लिए, क्योंकि आजकल हम बाहर जाके शॉप से तो परचेजिंग कर ही नहीं पा रहे हैं, तो जो घर में अवेलेबल है मैं उसी को ही यूज़ कर रही हूँ इस वीडियो में। ये मेरी एक grass है जो कि ये कवर करेगी इस पूरे एरिए को और एक बहुत ही प्यारा सा green इफेक्ट देगी हमारे इस tray garden में। तो इसको मैं यूज़ कर रही हूँ, ये बहुत अच्छा कवर कर लेती है किसी भी एरिए को। और ऐसे यहाँ पर हम इसको पूरा इसमें कवर कर देंगे। अब ये grass मैंने अपने पॉट में लगा रखी है जो काफ़ी फैल गई है, तो अब इसको जैसे एक्स्ट्रा अगर हो जाती है तो इसको हम कट करते रहेंगे साथ के साथ, ताकि जो इसका लुक है वो बरकरार रहे। तो इस तरह से इसको पूरा कवर कर लेते हैं। ये पॉट अब मैं इसको यहाँ लगा रही हूँ क्योंकि यहाँ पे ज़्यादा सूट कर रहा है ये। तो ये सारी चीज़ें आप खुद से नोटिस करिए कि आपके tray garden में कौन सी चीज़ कहाँ पे ज़्यादा अच्छी लग रही है। तो इसको थोड़ा सा कवर कर लेते हैं ऊपर से ताकि इसका पॉट का लुक आ जाए देखने में, बॉटल ना दिखे ये। और इस तरह से ये इतना एरिया अब हमारा बन चुका है। अब हम इसमें थोड़े से कुछ और प्लांट्स लगा लेते हैं। तो मेरी जो ये एचेवेरिया है ये मैं इस एक तरफ की रो में तीन लगा लेती हूँ, क्योंकि ये हमारे थोड़े प्लांट्स बड़े भी होंगे तो इनको स्पेस देकर हमें लगाना है। और दूसरी तरफ मैं cactus के प्लांट्स लगा रही हूँ, इनको भी थोड़ा स्पेस देकर ही लगाना है। तो इस तरह से हमें मैनेज करते हुए चलना है, स्पेस देके रखना है थोड़ा थोड़ा हर चीज़ को, ताकि जब ये थोड़े से ग्रो करें तो हमारा ये जंगल टाइप ना बन जाए। इस बात का हमें बहुत ध्यान रखना है। ये मैं मॉस का यूज़ कर रही हूँ, जहाँ स्टेयर्स के बीच में हमारी जो सॉइल है वहाँ पे इसको कवर करेंगे, एक रस्टिक सा लुक आएगा इससे, जैसे घरों में एक होता है पुराने घरों में, तो उससे ये इसका लुक बहुत अच्छा आ जाता है देखने में। वैसे तो ये green मॉस होती है बट इसका कलर थोड़ा सा ऐसे ही है और इसको गीला करके ही यूज़ करना होता है इसको हमको।
अब फेंस में मैं ये कुछ आइसक्रीम की स्टिक्स मुझे नज़र आ गई, तो ये भी सोच रही हूँ मैं इसमें लगा देती हूँ, क्योंकि इससे ये पूरा देखने में एक लुक अच्छा आ जाएगा इसका। तो इस तरह से जो जो आपको दिखता जाता है इमेजिनेशन से आप उसको वैसे करते जाइए। ये बनी ईयर्स हैं मेरे, ये बनी ईयर्स का cactus है। ये मैं इसको अपने tray garden में बिल्कुल पीछे की तरफ यूज़ कर रही हूँ। और ये एक से दो, दो से तीन बहुत ज़्यादा मल्टीप्लाई होते रहते हैं अपने आप ही। और ये एक मैं झूला बनाने के लिए मैंने लकड़ी काटी है और लकड़ी काट के मैंने शेप दी है, जैसे गुलेल की शेप होती है उस तरह से, क्योंकि जो हमारा झूला है वो इसी पे ही स्टैंड होएगा। तो ऐसे ही इसको हम अपने सॉइल में अच्छे से दबा के डाल देंगे अंदर, बिल्कुल नीचे तक कर देना है इसको। ये देखिए मेरा प्यारा सा चीकू पीकू मैंने एक लिया है अपना, कीरिंग है ये मेरा, जो वैसे ही वेस्ट पड़ा हुआ था उससे मैंने इसको बनाया है लकड़ी की हेल्प से। आप देख रहे हैं कितना प्यारा लग रहा है ये झूला झूलते हुए। ये कुछ एक जंगली grass है जो मेरे गार्डन में साइड्स में उगी हुई है, मुझे इसका नाम नहीं पता है। ये green इफेक्ट देने के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ, क्योंकि गार्डन की जो पूरी ये ग्राउंड का एरिया है ये बिल्कुल ऐसे लगेगा जैसे grass निकली होती है कहीं कहीं पे ऊंची नीची। और ये रैंडमली इसको हमें लगा देना है जैसे लगती जा रही है, क्योंकि सॉइल के साथ निकाली है इसलिए इसको हल्का हल्का प्रेस कर दीजिए, ये अपने आप ही फैलता रहेगा। और कुछ ये इफेक्ट दे रही हूँ मैं चिप्स से, मार्बल के चिप्स हैं, इससे मैं थोड़ा सा इफेक्ट दे रही हूँ घर के आगे, और थोड़ा सा इफेक्ट दूंगी मैं इसको झूले के नीचे। और ये पीकू भी आ गया, चीकू पीकू। ये देखिए फ्रेंड्स मेरे फ्लावर आपको दिख रहे हैं, ये अब फ्लावर ब्लूम हो गए हैं क्योंकि धूप निकल आई है। और एक ये bird भी यूज़ कर रही हूँ मैं। जो कुछ मेरे पास पड़ा था मैंने लगा दिया, बाकी तो हम मार्केट से जाकर लेकर ही नहीं आ सकते कुछ भी अभी। और ये एक मैंने देखिए पत्थर पर मैंने स्टोन पेंटिंग करी है, ये छोटी छोटी सी lady bugs बनाई हैं, बहुत छोटी है छोटी वाली तो, बट बहुत अच्छी बन गई है। ऐसा सब कुछ रेडीमेड भी मिलता है, ऑनलाइन भी मिलता है, बट मैंने कभी कुछ नहीं मंगाया, मैं सब कुछ अपने आप ही बनाती हूँ। और ये welcome का एक साइन मैंने बनाया है, ये भी मैंने खुद से लिखा है एक स्टोन पर, मार्कर से मैंने लिखा है ये। और इसको हम उसके यहाँ पर इस एरिया में लगा देंगे, जो देखने में बहुत ही प्यारा लगेगा। ये ब्लूम देखिए आप कितना प्यारा लग रहा है, पिंक जो हमारा ये पोर्टुलाका का ब्लूम हुआ है, ये बहुत ही एक प्यारा सा लुक दे रहा है मेरे tray garden में।
ये देखिए झूला झूलता हुआ चीकू और पीकू खड़ा हुआ वेट कर रहा है कि मेरी बारी कब आती है। <laughs> चीकू पीकू। तो कुछ ऐसे ही चीज़ों का यूज़ करके आप भी अपना प्यारा सा tray garden बना सकते हैं। और आप देख सकते हैं कितना प्यारा लग रहा है ये। इसमें छोटी छोटी lady bugs भी कितनी प्यारी लग रही हैं जो बहुत इजीली बन गई थी। और grass का लुक और ये स्टेयर्स का लुक भी बहुत ही गजब का आ रहा है। अगर आपको भी ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपको मेरा चैनल पसंद आया है। बेल नोटिफिकेशन ज़रूर प्रेस कीजिएगा और आप उसमें ऑल का ऑप्शन दबाइएगा ताकि सारी वीडियोस आप तक पहली बार में ही पहुंच जाएं। चलती हूँ फ्रेंड्स, बाय बाय।